Be happy, be healthy, be blessed. मैं doctor Santosh Kumar, professor of urology हूँ एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट PGI Chandigarh में। तो आ, आज जो मैं टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ बहुत ही कॉमन है अगेन, ये प्रोस्टेट की सर्जरी का टॉपिक है। हर घर में नहीं तो हर दो में से एक घर में ये सर्जरी कॉमन है, बुजुर्गों में कॉमन है, पचास साल के ऊपर के लोगों में ये सर्जरी प्राय होती है और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है सर्जरी का चांसेज भी बढ़ता जाता है। तो प्रोस्टेट सर्जरी के बारे में लोग, प्रोस्टेट की सर्जरी आखिर ये है क्या? दूरबीन की सर्जरी है, laser की सर्जरी है, Bipolar है, मोनोपोलर है, ये सर्जरी का क्या फ़ायदा, उस सर्जरी का क्या फ़ायदा, ओपन करानी है, दूरबीन से करानी है, laser से करानी है, किससे करानी है, कन्फ्यूजन रहता है। तो आजकल 99% जो प्रोस्टेट की सर्जरी हो रही है नॉन कैंसरस प्रोस्टेट की, कैंसर प्रोस्टेट की अलग ट्रीटमेंट होती है, लेकिन नॉन कैंसरस प्रोस्टेट जिसको bph कहते हैं, प्रोस्टेट पेशाब में रुकावट का कारण के कारण बार बार पेशाब होना, पेशाब की तकलीफ बहुत ज़्यादा होना, कभी पेशाब में खून आ जाना, किस पेशाब में बार बार इन्फेक्शन होना, तो दवा से रिस्पॉन्स नहीं होना, तो प्रोस्टेट की सर्जरी करनी पड़ती है। तो प्रोस्टेट की सर्जरी कैसे होती है? प्रोस्टेट की सर्जरी बहुत सारे एनर्जी सोर्स होते हैं और सारे सोर्स का रिजल्ट एक जैसा ही होता है। डिपेंड करता है, रिजल्ट डिपेंड करता है वो सर्जन के हाथ में डिपेंड करता है। तो ये Bipolar हो, मोनोपोलर हो, होलेप हो, थुलियम हो, कोई भी laser हो, ये कोई भी सारे एनर्जी सोर्स जो होते हैं सर्जरी में हेल्पफुल होते हैं। ये सर्जरी का आउटकम सर्जन पे डिपेंड करता है। अभी भी TURP जो होती है, मोनोपोलर या Bipolar TURP गोल्ड स्टैंडर्ड है। बाकी जो भी सर्जरी laser हो या कोई भी चीज़ हो जो बहुत सारा लुक्रेटिव दिखता है, उसका रिजल्ट इसी से कंपेयर करते हैं। कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेज में laser के कुछ फ़ायदे होते हैं, लेकिन अदरवाइज बाकी सारे सर्जरी का आउटकम एक जैसा है। laser के कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं। तो prostate surgery TURP, prostate laser surgery, bipolar surgery, HoLEP surgery, thulium surgery या मोनोपोलर सर्जरी, तो ये होता क्या है? तो ये दूरबीन द्वारा सर्जरी होती है, पेशाब खोल के सर्जरी नहीं होती, पेशाब के रास्ते से, पेशाब के मार्ग से जिससे पेशाब आती है उधर से दूरबीन जाती है और उसी में हम दूरबीन के को देखते हैं, यहाँ कैमरे पे हम देखते हैं कि अंदर, और ये यहाँ इंस्ट्रूमेंट जाता है, पेशाब के रास्ते में ये इंस्ट्रूमेंट जाता है और डिफरेंट तरह के एनर्जी सोर्स यूज करते हैं और प्रोस्टेट का चिप्स में काटते हैं। जैसे ये देखिए, ये प्रोस्टेट है, एक लोब है, दो लोब है और यहाँ तीसरा लोब है, और पेशाब का रास्ता काफ़ी नैरो है, देखी नहीं, दिख ही नहीं रहा है, पेशाब आगे पेशाब का थैला दिख ही नहीं रहा है जो ब्लैक दिखता है।
तो ये TURP करते हैं, ये लूप है, उससे चिप्स काटते हैं। देख रहे हैं रास्ता को खोल रहे हैं, चिप्स काट काट के रास्ता को खोल रहे हैं। ये चिप्स इस तरह काटते हैं और रास्ता यहाँ खुल जाती है। ये दूरबीन इस तरह जाती है और ये प्रोस्टेट के टिश्यू को काटते हैं, रिसेक्ट करते हैं और रास्ता खोलते हैं। तो ये प्रोस्टेट का रास्ता खुल जाता है, फिर पेशाब ठीक से आती है। ये दूरबीन है, अंदर जाती है, ये पेशाब का रास्ते से अंदर जाती है और फिर ये प्रोस्टेट ग्लैंड है, इसको अंदर से निकाल देते हैं प्रोस्टेट को। कुछ पेरिफेरल वाला हिस्सा प्रोस्टेट में पड़ा रहता है। नॉन कैंसरस प्रोस्टेट में ये पेरिफेरल वाला पार्ट को नहीं काटते हैं, कैप्सुलर वाले पार्ट को नहीं काटते हैं। केवल कैंसर प्रोस्टेट में होता है कि प्रोस्टेट को बिल्कुल जड़ से हटाते हैं। ये laser की द्वारा ये सारे टिश्यू को हम जला देते हैं, ये वेपोराइज कर देते हैं या काट के निकालते हैं। और ये स्क्रीन पे हम देखते रहते हैं, पानी चलती रहती है, सलाइन की बोतल या ग्लाइसिन की बोतल से पानी चलती रहती है कि कोई ब्लड वगैरह है या कुछ भी है तो उसको साफ़ करती है, bladder को डिस्टेंट की रहती है और विजिबिलिटी ये सलाइन जो इरिगेशन होती है उसके द्वारा होती है। तो ये जैसे कि ये प्रोस्टेट इनलार्ज है, पेशाब का रास्ता नैरो हो गया है, दूरबीन के द्वारा या laser के द्वारा ये रास्ते को हम खोलते हैं और उसके बाद इरिगेशन चलती है, सलाइन चलती है, उसका रिटर्न हम देखते हैं। ये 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 रिटर्न तो ठीक है, ये थोड़ा सा ज़्यादा रेड है तो कभी-कभी ब्लीडिंग को जला, ब्लीडिंग कंट्रोल पूरी तरह नहीं हुई है या ट्रैक्शन जो अप्लाई किया है वो ज़्यादा अच्छी तरह नहीं अप्लाई किया है जिसके कारण ब्लीडिंग हो रही है। तो ऐसा यूरिन यदि आ रही है इसका मतलब ये ठीक है, कोई डर की बात नहीं है। ये laser है, फाइबर है जिसके द्वारा हम सर्जरी कर रहे हैं। ये इंडोस्कोप है, दूरबीन है और ये पेशाब के रास्ते में। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो है जिसे रिसेक्टोस्कोप कहते हैं, इधर से लूप जाती है, लूप से ये प्रोस्टेट की टिश्यू को कट लगाते हैं और उसके बाद कैथेटर डालते हैं, पेशाब के थैली में कैथेटर रहती है और ये जो प्रोस्टेट को जो काटते हैं या छोटे मोटे ब्लीडर को यूजुअली जला देते हैं, चाहे Bipolar एनर्जी से या मोनोपोलर से इसको जला देते हैं। जो ब्लीडिंग वेसल्स होती है, खून की नली होती है, टिश्यू काटने के बाद उसे हम जला देते हैं और एक कैथेटर डाल देते हैं, पेशाब के थैले में कैथेटर डाल देते हैं और इसको खींच के रखते हैं कि कोई ब्लीडिंग ना हो, इस तरह। और इस तरह यूरिन इसमें आता है।
और इस तरह इरिगेशन चलती रहती है। जैसे कि ये देख सकते हैं, ऑपरेशन से पहले ये प्रोस्टेट दिख रहा है, ऑपरेशन के बाद ये सारा रास्ता खाली हो गया है और पेशाब की फ्लो अच्छी होती है। तो ये था हमारा एक छोटा सा वीडियो जो कि था कि प्रोस्टेट सर्जरी कैसे करते हैं और इसमें डिफरेंट एनर्जी सोर्स होते हैं। आउटकम डिपेंड करता है सर्जन पे, सर्जन के एक्सपीरियंस पे। तो be happy, be healthy, be blessed. Thank.